Welcome to Jharkhand education hub, this is Ritesh and आज हम लोग देखने वाले हैं पच्चीस नवंबर के झारखंड के Current Affairs को। झारखंड के Current Affairs को हम लोग डिटेल में कवर करेंगे और पच्चीस नवंबर से जितने भी झारखंड के Current Affairs बनेंगे उन्हें हम देखने वाले हैं। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं और पच्चीस नवंबर के झारखंड के Current Affairs को देखते हैं। इस क्लास का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पे सभी क्लासेस के पीडीएफ आपको एक साथ मिल जाएंगे और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे सभी क्लासेस के पीडीएफ, नोटिफिकेशन और अपडेट्स आपको मिल जाते हैं, तो आप लोग मस्ट टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। तो चलिए चलते हैं हम लोग अपने पहले क्वेश्चन की ओर और देखते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, झारखंड के पलास ब्रांड के उत्पादों को अब कहाँ से खरीदा जा सकता है? तो झारखंड का ये ब्रांड है, कौन सा ब्रांड? पलास ब्रांड। और इसके प्रोडक्ट को अब कहाँ से खरीदा जा सकता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, अमेजोन। अब देखिए पलास ब्रांड के प्रोडक्ट जो भी है उनको अब अमेजोन से भी खरीद सकते हैं। इसको अमेजोन पर अपलोड कर दिया गया है, यानी अपडेट कर दिया गया है। अब आप घर बैठे पलास ब्रांड के उत्पादों को अमेजोन से ऑर्डर कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं घर पे। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए अब झारखंड के पलास ब्रांड के प्रोडक्ट को अमेजोन पे भी उपलब्ध करा दिया जाएगा, ग्राहक इन्हें भी यहाँ से खरीद सकते हैं। तो आप घर बैठे इन्हें अमेजोन पर ऑर्डर करके अपने घर पर मंगवा सकते हैं। ये झारखंड की सखी मंडल ग्रामीण महिलाओं द्वारा निर्मित ब्रांड है। तो ये झारखंड की ब्रांड है और झारखंड के महिलाओं द्वारा निर्मित ब्रांड है, यानी झारखंड के महिलाओं द्वारा इनके प्रोडक्ट्स को बनाया जाता है। अब इसके सारे उत्पाद को अमेजोन पर उपलब्ध कराया जा रहा है। धीरे धीरे करके डे बाय डे इसके सारे प्रोडक्ट को अमेजोन पर अवेलेबल कराया जा रहा है और आप इसे घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। साथ ही इसके राज्य के अलग अलग जिलों में पलास मार्ट भी खोले जाएंगे। अब देखिए पलास मार्ट ये क्या है, तो हम लोग जानेंगे कि पलास मार्ट क्या है। उसके बाद इसे कौन चलाता है, तो इसे J S L P S चलाता है। ठीक है, हम लोग J S L P S भी देखेंगे, J S L P S क्या है। अब देखिए यहाँ पे हम लोग सबसे पहले इसके फुल फॉर्म को जान लेते हैं। J S L P S चलाता है तो J S L P S इसका फुल फॉर्म क्या है, तो J S L P S का फुल फॉर्म क्या है, Jharkhand state livelihood promotion society. क्या है देखते हैं एक बार फिर से, J S L P S Jharkhand state livelihood promotion society, ये इसका फुल फॉर्म है और यही अभी इसको चला रहा है, किसको, पलास ब्रांड को। चलिए जानते हैं। अब देखिए पलास ब्रांड के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, इनमें से कुछ ये हैं, लगभग सैंतीस से प्लस प्रोडक्ट हैं, सैंतीस से भी ज्यादा प्रोडक्ट इसके हैं। बकरी का दूध है, ब्राउन राइस, इमली केक, महुआ आटा, कैंडी वगैरह, यानी जिसे हम लोग चॉकलेट कहते हैं, तो उस तरीके के हर्बल साबुन, अचार, बहुत तरीके के प्रोडक्ट हैं। साथ ही इस तरीके का पलास मार्ट, पलास मार्ट क्या है, तो इस ऐसा एक शॉप खोला जाएगा और शॉप में सिर्फ पलास ब्रांड की ही चीजें को रखा जाए, यानी पलास ब्रांड के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं आपको यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएंगे। तो इसे हम लोग पलास मार्ट का नाम देते हैं। इस तरीके से झारखंड की ग्रामीण महिलाओं द्वारा इसको निर्मित किया जाता है, इसके सारे प्रोडक्ट्स को, और इस तरीके से एक दुकान खोली जाती है जिसका नाम पलास मार्ट दिया गया है।
ये राज्य के अलग अलग जिलों में खोली जाती है, जिससे पलाश ब्रांड के प्रोडक्ट को और भी ज्यादा सेल किया जा सके। तो बहुत सारे प्रोडक्ट है, इन प्रोडक्ट को आप यहाँ पे पलाश मार्ट में जाके खरीद सकते हैं। तो देखिए झारखंड के महिलाओं द्वारा इसको निर्मित किया जाता है और इसमें महिला भी काम करती है और पुरुष भी काम करते हैं। बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं। देखिए इस तरीके के प्रोडक्ट्स होते हैं। ये देखिए इमली कैंडी, तो बहुत तरीके के कैंडी, साबुन, पलाश के बहुत सारे ब्रांड है, मतलब बहुत सारे प्रोडक्ट है पलाश ब्रांड के। तो इस तरीके के हर जिले में पलाश मार्ट खोला जा रहा है, जहां पे आप इसे खरीद सकते हैं। साथ ही अब आप यहाँ पे क्या देख सकते हैं कि पलाश मार्ट को चलाता कौन है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं J S L P S, J S L P S इसे चलाता है। तो देखिए J S L P S, ये है J S L P S. J S L P S की फुल फॉर्म क्या है? तो Jharkhand state livelihood promotion society, यही इस पलाश ब्रांड को चलाता है। ठीक है, I hope आपको पलाश ब्रांड से जितने भी रिलेटेड चीजें हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे और वीडियो को लाइक कर दे। आज का हमारा लाइक का टारगेट है सौ लाइक। सौ लाइक जैसे ही हो जाएंगे हम लोग कोशिश करेंगे कि हमारी ये फैमिली धीरे धीरे आगे बढ़े। तो आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है, हाल ही में झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस कब मनाया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बाईस नवंबर को। बाईस नवंबर को झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। अब इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया तो झारखंड विधानसभा का फॉर्मेशन कब किया गया था? तो बाईस नवंबर दो हज़ार ईस्वी में, यानी झारखंड फॉर्मेशन के सात दिन बाद झारखंड विधानसभा का फॉर्मेशन किया गया था। तो बाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस में झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। साथ ही झारखंड राज्य का भी इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया था। तो हम लोग देखते हैं झारखंड राज्य का इक्कीसवां स्थापना दिवस कब मनाया गया था? पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को झारखंड का इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया था। साथ ही पंद्रह नवंबर को और क्या मनाया गया था? तो जनजातीय गौरव दिवस, ये भी पंद्रह नवंबर को मनाया गया था। साथ ही बिरसा मुंडा की एक सौ सैंतालीसवीं जयंती मनाई गई थी पंद्रह नवंबर को ही। तो आप लोग इन सब टर्म को याद रखें। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए बाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को झारखंड का इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया है। झारखंड में अब तक नौ स्पीकर झारखंड विधानसभा को संबोधित कर चुके हैं। तो आपसे यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि झारखंड में कितने स्पीकर झारखंड विधानसभा को संबोधित किया है, जिसका सही आंसर क्या होगा? झारखंड के नौ स्पीकर झारखंड विधानसभा को संबोधित किए हैं। अब सबसे टर्म पहला हमारे लिए इंपॉर्टेंट टर्म क्या बनता है कि झारखंड में नौ स्पीकर संबोधित किए हैं, तो सबसे पहला स्पीकर कौन थे? तो झारखंड विधानसभा के सबसे पहले स्पीकर थे इंदर सिंह। इंदर सिंह झारखंड विधानसभा के पहले क्या थे? स्पीकर थे। अब देखिए यहां से ये टर्म हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्या है इंपॉर्टेंट? तो इंदर सिंह झारखंड विधानसभा के पहले स्पीकर हैं। साथ ही इंदर सिंह झारखंड विधानसभा के इकलौते ऐसे स्पीकर है जिनको तीन बार मौका मिला है। आज तक इनको छोड़कर कोई दोबारा स्पीकर नहीं बना है झारखंड विधानसभा में। ये इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जो झारखंड विधानसभा को तीन बार संबोधित कर चुके हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। इनका कार्यकाल, तो इनका पहला कार्यकाल कब का था? इनका पहला कार्यकाल था बाईस नवंबर दो हज़ार से उनतीस मार्च दो हज़ार चार तक, पहला कार्यकाल। उसके बाद दूसरा कार्यकाल चार जून दो हज़ार चार से इक्कीस सॉरी ग्यारह अगस्त दो हज़ार चार तक दूसरा कार्यकाल। साथ ही इनका तीसरा कार्यकाल पंद्रह मार्च दो हज़ार पाँच से चौदह सितंबर दो हज़ार छह तक इनका तीसरा कार्यकाल। तो ये कौन? इंदर सिंह नामधारी, ये झारखंड के स्पीकर के रूप में तीन बार झारखंड के विधानसभा को संबोधित कर चुके हैं, यानी तीन टाइम ये झारखंड के स्पीकर रह चुके हैं। इनको छोड़कर इन्हें छोड़कर किसी को दोबारा झारखंड के विधानसभा का दायित्व नहीं मिला है। आप यहाँ पे टर्म देख सकते हैं। साथ ही वर्तमान में झारखंड के स्पीकर कौन है, तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आने वाले समय में झारखंड की बहुत सारे वैकेंसीज हैं जो आने वाली है, तो उनमें आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि झारखंड के विधानसभा के स्पीकर कौन है, तो रविंद्रनाथ महतो झारखंड के वर्तमान स्पीकर हैं। झारखंड के पहले स्पीकर कौन थे? तो इंदर सिंह नामधारी, ये झारखंड के पहले स्पीकर थे। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, देखिए क्वेश्चन को घुमा के बहुत तरीके से पूछा जा सकता है। झारखंड के इकलौते ऐसे स्पीकर कौन है जो तीन टाइम झारखंड के विधानसभा के स्पीकर रह चुके हैं? तो इंदर सिंह नामधारी जो झारखंड के पहले स्पीकर है। तो क्वेश्चंस को आप कैसे भी घुमा जा, घुमाया जा सकता है, तो आप लोग सभी चीजों को आसानी से याद रखें। इनके टर्म को भी पूछा जा सकता है कि ये कब से कब के इनका कार्यकाल था, तो आप लोग इसे भी याद रखें। ये तीन बार बने हैं, बाईस नवंबर दो हज़ार से उनतीस मार्च दो हज़ार चार तक, चार जून दो हज़ार से ग्यारह अगस्त दो हज़ार चार तक और पंद्रह मार्च दो हज़ार पाँच से चौदह सितंबर दो हज़ार छह तक ये इनका कार्यकाल रहा है। ये झारखंड के स्पीकर के रूप में झारखंड का विधानसभा झारखंड की विधानसभा को संबोधित किए हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए झारखंड का इक्कीसवां स्थापना दिवस, सॉरी झारखंड विधानसभा का इक्कीसवां स्थापना दिवस बाईस नवंबर को मनाया गया है। ठीक है, अब देखिए झारखंड विधानसभा, तो ये है झारखंड विधानसभा, ये कहाँ पे है? तो ये रांची में स्थित है। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? हमारा अगला क्वेश्चन है झारखंड के प्रथम राज्यपाल प्रभात कुमार को किस विश्वविद्यालय का चांसलर बनाया गया? तो झारखंड के प्रथम राज्यपाल प्रभात कुमार को उषा मार्टिन विश्वविद्यालय का चांसलर बनाया गया, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब उषा मार्टिन विश्वविद्यालय ये कहाँ पे है? तो उषा मार्टिन विश्वविद्यालय है रांची में, राजधानी रांची में ये उषा मार्टिन विश्वविद्यालय, और इसे यहीं पे झारखंड के पहले राज्यपाल प्रभात कुमार को चांसलर बनाया गया। अब देखिए टर्म यहाँ से ये भी पूछा जाता है कि झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो प्रभात कुमार। यहाँ से आपको दो तीन क्वेश्चन बनेंगे, झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो प्रभात कुमार। प्रभात कुमार को किस विश्वविद्यालय का चांसलर बनाया गया है? तो उषा मार्टिन विश्वविद्यालय। उषा मार्टिन विश्वविद्यालय राज्य में कहाँ पे स्थित है? तो रांची में स्थित है। इसी तरीके से क्वेश्चन को बनाया जा सकता है।
चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो झारखंड के प्रथम राज्यपाल प्रभात कुमार को उषा मार्टिन विश्वविद्यालय का चांसलर बनाया गया। अब देखिए प्रभात कुमार ये झारखंड के पहले कौन है, तो राज्यपाल है। अब जानते हैं इसके बारे में। ये नाइनटीन सिक्सटी थ्री बैच के आई ए एस ऑफिसर हैं प्रभात कुमार। इन्होंने नाइनटीन नाइंटी एट और दो हज़ार के बीच कैबिनेट सचिव के रूप में कार्यभार भी संभाला है और दो हज़ार में झारखंड के प्रथम राज्यपाल बने। तो झारखंड के प्रथम राज्यपाल प्रभात कुमार, इसे आप याद रखिए। अब देखते हैं इनका कार्यकाल के बारे में। तो देखिए झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन है, प्रभात कुमार। इनका कार्यकाल था पंद्रह नवंबर दो हज़ार से तीन फरवरी दो हज़ार दो तक। तो इनके कार्यकाल को भी आप लोग याद रखिए, पंद्रह नवंबर दो हज़ार यानी झारखंड के फॉर्मेशन के साथ ही इनको क्या गया है, तो इनको राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था। उसके बाद इनका कार्यकाल था तीन फरवरी दो हज़ार दो तक। तो झारखंड के पहले राज्यपाल प्रभात कुमार का कार्यकाल पंद्रह नवंबर दो हज़ार से तीन फरवरी दो हज़ार दो तक, ठीक है। उसके बाद इनके बाद कौन बने हैं, तो इनके बाद बने वी सी पांडे। वी सी पांडे कौन थे, तो देखिए वी सी पांडे एक्चुअली ये झारखंड के राज्यपाल नहीं थे, ये बिहार के राज्यपाल थे। झारखंड के वर्तमान उस समय कोई राज्यपाल ना होने के कारण बिहार के राज्यपाल को झारखंड के राज्य का राज्य का एडिशनल चार्ज दे दिया गया था। तो वी सी पांडे उस समय बिहार के राज्यपाल थे, उनको झारखंड का एडिशनल चार्ज दे दिया गया था, ठीक है। उसके बाद एम रामा जोइस, इसको झारखंड का राज्यपाल बनाया गया था। तो अगर आपसे ये पूछा जाए झारखंड के दूसरे राज्यपाल कौन थे, तो झारखंड के दूसरे राज्यपाल ये है एम रामा जोइस। अगर आपसे पूछा जाए कि एडिशनल चार्ज में कौन झारखंड के दूसरे राज्यपाल बने थे, तो वी सी पांडे एडिशनल चार्ज देकर इन्हें झारखंड के राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था, ठीक है। चलिए अब देखिए ये है प्रभात कुमार। ये जो आपको दिख रहे हैं ब्लू शर्ट में, ये प्रभात कुमार है और यही झारखंड के पहले राज्यपाल थे और उषा मार्टिन विश्वविद्यालय के अभी ये चांसलर बनाए गए हैं। अब देखिए उषा मार्टिन विश्वविद्यालय, तो ये है उषा मार्टिन विश्वविद्यालय। ये कहाँ पे, तो राजधानी रांची में ही स्थित है, ठीक है। अब देखिए रांची में ही स्थित है, तो जानते हैं रांची के बारे में। तो ये है मैप में रांची। रांची के फॉर्मेशन की बात करें अठारह सौ निन्यानवे यानी अठारह सौ निन्यानवे में रांची का फॉर्मेशन हुआ है। देखिए आपको जिलों के फॉर्मेशन के बारे में जानना है तो आप झारखंड ज्योग्राफी में हमारे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहां पे आप लोग डिवीजन को देख सकते हैं। पांच डिवीजन है, पांचों डिवीजन में झारखंड के चौबीस जिलों के फॉर्मेशन के बारे में हम लोग डिटेल में कवर किए हैं, डिटेल में देखे हैं, ठीक है। तो रांची तो रांची का फॉर्मेशन अठारह सौ निन्यानवे एटीन नाइनटी नाइन में हुआ है। रांची में ब्लॉक की बात करें तो रांची में टोटल अठारह ब्लॉक यानी अठारह ब्लॉक है। रांची अपनी बाउंड्री कौन से राज्य के साथ शेयर करता है, तो रांची अपनी बाउंड्री वेस्ट बंगाल के साथ शेयर करता है। साथ ही झारखंड के कितने जिलों के साथ, तो झारखंड के नौ जिलों के साथ ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। नौ जिले कौन कौन से हैं, तो झारखंड के नौ जिले कौन कौन से पहले से हम लोग देखते हैं। तो रामगढ़, हजारीबाग, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां, यही झारखंड के नौ जिले हैं और इन्हीं के साथ रांची अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। साथ ही भारत के एक राज्य वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। रांची क्या है, तो झारखंड की राजधानी है। झारखंड की उपराजधानी कौन सी है, तो दुमका झारखंड की उपराजधानी है। और मैप में दुमका, तो ये है मैप में दुमका।
रांची को क्या कहते हैं? तो झारखंड की शिमला और सिटी ऑफ फॉल यानी झरनों का शहर रांची को ही कहते हैं। झरनों का शहर रांची को क्यों कहते हैं? क्योंकि रांची में तीन झरने हैं। कौन कौन से झरने हैं? तो जोन्हा, दसम और हुंडरू, ये तीन झरने हैं रांची में। इन्हीं के कारण रांची को झरनों का शहर भी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो के रिपोर्ट के अनुसार झारखंड की कितनी प्रतिशत भूमि की गुणवत्ता खराब बताई गई है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा हमारा option A sixty nine percent. Sixty nine percent ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसे हम लोग प्रीवियस क्लास पे देख चुके हैं, तो चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं इसके बारे में, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसरो की एक रिपोर्ट आई है जिसके अनुसार झारखंड पहले पोजीशन पर है खराब जमीन के मामले में, यानी झारखंड की भूमि की गुणवत्ता सबसे खराब है। पूरे देश में झारखंड की भूमि की गुणवत्ता सबसे खराब है। अब देखिए ये रिपोर्ट किसकी है? इसरो की है। तो जानते हैं इसरो के बारे में। इसरो की फुल फॉर्म क्या है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है। साथ ही ये sixty eight point seven seven percent यानी झारखंड के कुल भूमि का sixty eight point seven seven percent यानी हम लोग कह सकते हैं sixty nine percent sixty nine percent भूमि की गुणवत्ता को खराब बताया गया है। यानी पूरे देश में सबसे ज्यादा भूमि की गुणवत्ता को खराब झारखंड का ही है, ये बताया गया है। अब देखिए sixty eight point seven seven percent, तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि झारखंड की कुल भूमि का क्षेत्रफल कितना है। झारखंड की कुल भूमि का क्षेत्रफल है seventy nine point seven one lakh hectare का। इसमें से fifty four point eight zero lakh hectare यानी सिक्सटी नाइन परसेंट झारखंड की भूमि की खराब बताई गई है। झारखंड के भूमि के मामले में सबसे ज्यादा सिक्सटी नाइन परसेंट के साथ झारखंड है, उसके बाद राजस्थान दूसरे नंबर पर है, तीसरे नंबर पर दिल्ली, चौथे नंबर पर गोवा और पांचवें नंबर पर गुजरात है। तो ये झारखंड के कुछ राज्य हैं जिनकी भूमि की गुणवत्ता सबसे अधिक खराब है। उनमें से भी झारखंड सबसे पहले स्थान पर है। भूमि की गुणवत्ता के मामले में झारखंड सबसे पहले स्थान पर है। ठीक है, हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कब संविधान दिवस मनाया जाएगा? तो संविधान दिवस कब मनाया जाएगा, इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छब्बीस नवंबर को। छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाएगा। ठीक है, तो देखिए छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाएगा। ठीक है, चलिए जानते हैं हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पे आयोजित होने वाली R S F I national games के लिए झारखंड रोलर स्केटिंग टीम भाग लेगी? इसका सही आंसर क्या होगा? मोहाली। मोहाली में ये भाग लेगी, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मोहाली पे क्या होगी? तो मोहाली पे झारखंड की रोलर स्केटिंग टीम भाग लेगी R S F I national games के लिए। ठीक है, अब देखिए मोहाली तो ये कहाँ पे है? ये है महाराष्ट्र में। चलिए जानते हैं आप इसके बारे में। तो देखिए ग्यारह से बाईस दिसंबर तक मोहाली में आयोजित होने वाले उनसठ माने उनसठवीं रोलर स्केटिंग Federation of India national game में भाग लेने के लिए झारखंड की रोलर स्केटिंग टीम का चयन किया जा चुका है। अब मोहाली में पार्टिसिपेट करेगी और झारखंड की स्केटिंग टीम, तो ये होती है झारखंड की स्केटिंग टीम, मतलब स्केटिंग टीम ये होती है। स्केटिंग टीम में क्या होता है, आप शूज पहनते हैं, शूज के नीचे आपको चक्के लगे हुए होते हैं, शूज के नीचे चक्के लगे हुए होते हैं और उनके द्वारा रेस की जाती है, उनके द्वारा प्रतियोगिता होती है। तो ये प्रतियोगिता अभी मोहाली में आयोजन किया जाएगा। मोहाली तो कहाँ पे है मोहाली? महाराष्ट्र में है मोहाली, ठीक है। अब महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र के साथ कितने स्टेट अपनी बाउंड्री को शेयर करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट ये बन जाता है। तो महाराष्ट्र के साथ छह स्टेट यानी छह राज्य अपनी बाउंड्री को शेयर करते हैं। छह राज्य कौन कौन से? तो ये हमारा हो गया गुजरात, गुजरात के बाद ये हमारा यहाँ पे हो गया गोवा, गोवा के बाद ये कौन सा हो गया कर्नाटक, कर्नाटक के बाद ये कौन सा हो गया हमारा, तो ये हो गया हमारा आंध्र प्रदेश। चौथा हो गया ये हमारा कौन सा हो गया छत्तीसगढ़, और ये है मध्य प्रदेश। तो महाराष्ट्र के साथ छह राज्य अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं। फिर से एक बार देखते हैं कौन कौन से हैं। तो देखिए गुजरात पहला, यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे गोवा हो गया हमारा दूसरा, ये हमारा पहला, और कर्नाटक, कर्नाटक हमारा हो गया तीसरा, आंध्र प्रदेश चौथा, छत्तीसगढ़ पांचवा और मध्य प्रदेश हमारा छठा। तो महाराष्ट्र के साथ छह राज्य अपनी बाउंड्री को शेयर करते हैं। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? तो महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। महाराष्ट्र के सी एम कौन है? उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के सी एम है। साथ ही महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? तो भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के गवर्नर। चलिए अगला क्वेश्चन। तो आपसे पिछले वीडियो में एक क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में झारखंड के किस जिले में ट्रांसपोर्ट नगर का निर्माण किया जाएगा? तो झारखंड के किस जिले में ट्रांसपोर्ट नगर का निर्माण किया जाएगा? इसका सही आंसर है रांची। झारखंड के रांची के सुकुरहुट में एक ट्रांसपोर्ट नगर का निर्माण किया जाएगा। ठीक है, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड में झारखंड को कौन सा स्थान मिला है? तो पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। इसका जो भी सही आंसर होगा आप लोग कमेंट में आंसर दे, साथ ही उसके बारे में डिटेल में लिखिए। चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट करके हमें बताएं कि आपका आंसर क्या है। साथ ही आपको कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी असुविधा होगी तो हमें कमेंट करके बताएं। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.